बहुती प्यार पड़ी सस्यकाल मनु रोड़ा देतरफ तो सारे वियोज को तुसी इस टाइम जोड़ चुक्यों फो वाड़ा फ्राइम टीवी मंच देनार बीस मईट को होने जा रहे हैं पांच में चन्म के चुनाव जिसका चुनाव परचार बहुत ही बल पकड़ चुक्वा है और उनके सम्मान में बहुत सब्सक्राइब करें और चले सुनते हैं रहुल गांदी जी ने श्री किशोरी लाल शर्मा जी जो कि अमेटी के परतियाशी हैं कॉम्डस पाटी के उनके सम्मान के लिए क्या क्या था भाईयों और बेहनों एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ देखिए किशोरी लाल शर्मा जी किशोरी जी यहां आई ये ये आपके लिए चालेस साल से जादा से काम कर रहे हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ इन्होंने आप सुनिए अच्छी तरह सुनिए इनके साथ इनके साथ पापा ने मेरे पिता जी ने 150 कॉडिनेटर बनाई थे सुनिए सुनिए डिस्टर्ब मत कीजिए क्योंकि मैं गहरी बात बोल रहा हूँ आपसे 150 राजीव गांदी जी ने कॉडिनेटर बनाई थे ठीक है उसमें किशोरी लाल शर्मा जी थे और उसमें 150 और अलग-अलग लोग थे किशोरी जी अमेटी में काम किये आपके लिए काम किये मगर अगर आप उन बाकी कॉडिनेटर को देखो तो कोई PCC प्रेजिडन बना कोई मंत्री बना कोई MLA बना अलग-अलग-अलग स्टेट्स में ये सारे के सारे लोग कहीं MP बने, कहीं MLA बने, कहीं PCC प्रेजिडन बने इन्होंने स्टेट चलाए, मगर किशोरी जी ने 40 साल अमेटी के जनता के लिए दिये है इन्होंने आपके लिए सैक्रिफाइस किया है, मैं आपको बता रहा हूँ इन्होंने अपना राजनेतिक करियर अमेटी के लिए सैक्रिफाइस किया है अपना खून पसीना अमेटी को दिया है इनको आप MP बनाईए मैं आपको दिल से कह रहा हूँ अमेटी के जनता को कह रहा हूँ मेरा आपके साथ गहरा रिष्टा है आप इनको MP बनाईए ये लोक सभा में आपकी आवाज रखेंगे इनमें भाईया कोई आंकार नहीं है आंकार से नुकसान होता है आंकार से अमेटी का बहुत जबर्दस नुकसान हुआ है इनमें इतना से साबी आंकार नहीं है ये कॉंग्रेस पार्टी के वर्कर थे अब लीडर हैं ये आपके Members of Parliament बनेंगे दिल से आपके लिए काम करेंगे खुन पसीना आपको देखकर काम करेंगे मगर मगर ये भी कहना पड़ेगा ये आपके MP है मैं राइबरेली का MP हूँगा मगर मैं भी अमेठी का MP हूँ आप ये मत सोचो मैं आपको बता रहा हूँ जो भी राइबरेली के लिए होगा जो भी राइबरेली के लिए होगा लिख लो आप जो भी राइबरेली के होगा के लिए होगा वो ही exact चीज अमेठी के लिए होगी अगर 10 रुपे विकास के राइबरेली जाएंगे तो 10 रुपे विकास के अमेठी पाच्सो करोण आए हजार करोण आए हाइवे आए इंफ्रस्ट्रक्चर आए पुल आए जो भी आएगा राहूल गांदी आपको वाइदा कर रहा है जो भी राइबरेली में आएगा उतना ही अमेठी में आएगा यह मैं आपसे कहना चाता था दिल से दिल से मैं जुडा हूँ दिल से मैं जुडा हूँ मैं आपका हूँ और जो भी जो भी आप मुझसे चाहेंगे जो भी आप मुझसे चाहेंगे हमारी सरकार बनेगी आपको मिलेगा मैं दिल से आपको कह रहा हूँ BJP ने भाईों और बेहनों अमेटी का नुक्सान किया है आपसे food part चीना यह जो k-47 की factory थी उसका contract चीना public sector की जो factory थी उनको privatize कर रहे हैं railway को privatize कर रहे हैं आरक्षन चीनने की कोशिश कर रहे हैं Constitution को रद करने की कोशिश कर रहे हैं वो सब है मगर अमेटी को इन्होंने नुक्सान पहुचाया है आपकी इमिज पर नुकसान पहुचाया है हम चाहते हैं कि अमेठी चमकता हुआ सितारा हो पूरी दुनिया में आपका नाम हो और जो पहले विकास होता था वो ही विकास एक बार फिर अमेठी में हो फूट पार्ट चीन लिया नोकरिया चीन ली तो किशोरी जी को जिताईए भारी बाउमच से कम से कम 4-5 लाग से किशोरी जी को जिताईए और मैं आपके साथ हूँ अमेठी के लिए जो होगा वो राइबरेली के लिए होगा जितना मैं राइबरेली के लिए करूँगा उतना ही मैं अमेटी के लिए करूँगा आप हमारे हो आप मेरे हो परिवार का रिष्टा है पुराना रिष्टा है दिल से आपका धनेवाद नमस्कार जेहिन